आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बच्चों और बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आएगी। चलिए अब अपना काम शुरू करते हैं और किचन की तरफ़ चलते हैं और रेसिपी बनाते हैं।
इस रेसिपी को बनाने के लिए जो थे आलू तो उबले ही पड़े हुए थे और चटनियाँ भी तैयार थी तो मुझे इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनी थी
और बहुत ही करारी बनी थी। आप ये देख रहे हैं, सुन रहे हैं आवाज़ इसकी कि ये कितनी करारी और बढ़िया बनी है ये रेसिपी। तो इसको एक बार तो बनाना बनता ही है और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार थी ये। इमली की चटनी और हरी चटनी के साथ मिला के खाने में बहुत ही मज़ा आया। तो मैंने दो जो उबले हुए आलू थे, उनको मैंने जो है कद्दूकस कर लिया है कि जिससे कि इसके अंदर किसी तरह की कोई गांठें ना रहें। और फिर साथ में एक प्याज को छोटे टुकड़ों के अंदर काट लें और थोड़ी सी हरी मिर्च भी इसके अंदर अगर आपके बच्चे खाते हैं तो डाल दें और धनिया डाल लें, हरा धनिया। और साथ में इसके अंदर जो है हमने थोड़ा गरम मसाला डा, डालना है। इसका अच्छा फ्लेवर लाने के लिए बढ़िया और लाल मिर्च डाल दें थोड़ी अपनी स्वाद अनुसार और फिर उसके बाद में नमक जो है वो तो बहुत ही ज़रूरी है, उसके बगैर तो मज़ा ही नहीं आएगा। जो नमक है वो आपने संभल के डालना है और फिर उसके बाद में लास्ट में हमने इसके अंदर मैगी मसाले का एक पाउच डाल दें ज़रूर। उससे जो है इसका जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया हो जाएगा और फिर खटास के लिए हमने इसके अंदर थोड़ा सा chat masala डाल देना है। अगर आपके पास chat masala नहीं है तो आप नींबू डाल दें और नींबू नहीं है तो अमचूर डाल दें। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और फिर उसके बाद में हमने जो है चार पाँच चम्मच जो है ये मैंने wheat flour लिया है, जो गेहूँ का आटा होता है वो लिया है और उसके अंदर एक चम्मच जो है सूजी डाल दी है। आटे की और सूजी की जो है वो हमने स्लरी बनानी है। तो इसको अच्छा सा टेस्टी सा फ्लेवर देने के लिए मैंने थोड़ा इसके अंदर हरा धनिया डाल दिया है और एक चम्मच जो है इसमें हमने इसके अंदर सफ़ेद तिल डाल देने हैं और थोड़ा गरम मसाला और बहुत ही हल्का सा इसके अंदर नमक डाल के थोड़ा पानी मिला के इसके एक गाढ़ा घोल बनाना है। बहुत पतला घोल नहीं बनाना है। घोल जो है वो गाढ़ा होना चाहिए जिससे कि जो आगे जो रेसिपी बना रहे हैं उसके ऊपर अच्छी तरह से वो अच्छी तरह से चिपक जाए, ऐसे बहने वाला नहीं होना चाहिए बहुत। तो मिर्चें भी आप इसके अंदर थोड़ी सी ज़रूर डालें, चिल्ली फ्लेक्स वगैरह ज़रूर डालें। और उसके बाद में फिर हमने अब ये सारे जो आलू हैं उनको bread के ऊपर फिक्स कर देना है। तो मेरे पास जो है मल्टीग्रेन bread थी तो मैंने उसी में ये बना दिया है।
आप नॉर्मल bread से भी बना सकते हैं। उसके बाद में फिर हमने आलू जो है इसके ऊपर अच्छी तरह से फिक्स करने हैं। आलू जो है ऐसे हाथ से अच्छी तरह से दबा दें इस bread के पीस के ऊपर और उसके बाद में डिप कर लें। इसको स्लरी के अंदर डिप करना है। डिप आप प्लीज़ मेरा वीडियो जो है पूरा देखें, नहीं तो फिर जो ये रेसिपी है वो अच्छी तरह से बनेगी नहीं। तो हमने पहले इसको अच्छी तरह से आलूओं को लेके फिक्स करना है bread के ऊपर। एक ही साइड में आलू लगाने हैं, दोनों साइड नहीं लगाने।
इसी तरह से आलू लगा के हमने
तो हमने पहले इसको अच्छी तरह से आलूओं को लेके फिक्स करना है bread के ऊपर। एक ही साइड में आलू लगाने हैं, दोनों साइड नहीं लगाने।
इसी तरह से आलू लगा के हमने जो है सारी bread को तैयार कर लेना है। और फिर उसके बाद में एक एक bread को हमने लेके
और इनको हमने स्लरी के अंदर डिप करना है। तो स्लरी में डिप करने के लिए आप चाहें तो हाथ से इसको डिप कर लें, नहीं तो आप चाहें तो इसको जो है आप चम्मच से इसके ऊपर जो ये है मसाला जो है उसको, जो स्लरी का जो बैटर है उसको आप इसके ऊपर डालें। और फिर उसके बाद में हमने इसको आप चाहें तो शैलो फ्राई कर लें, नहीं तो डीप फ्राई कर लें। शैलो फ्राई करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, उससे तेल थोड़ा कम जाएगा। और जो है बहुत ही करारी और मस्त ये हमारी जो है रेसिपी बनी थी, बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनी है। आपने इसको एक बार तो ज़रूर ट्राई करना है। एक बार बनाएंगे तो आप इसको फिर बच्चों को हमेशा ही बना के खिलाएंगे, क्योंकि बच्चों को ये इतनी पसंद आएगी और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। इसको बनाने में
बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, दस मिनट में ही ये रेसिपी बन जाती है। तो आपने इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना है और इस रेसिपी के मज़े लें। Thank you very much.